दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पेट की चर्बी या पेट के नीचे की हिस्से की चर्बी और जो कमर के ऊपर चर्बी जमा हो गई है वो उसको घटाने के लिए, उसको कम करने के लिए, उसको जड़ से ख़त्म करने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन और नायाब नुस्खा और एक रामबाण नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, देखने में आता है कि आज हर एक दूसरा व्यक्ति मोटापे से ग्रस्त है और इस समस्या से निजात पाने के लिए कोई डाइटिंग करता है, कोई जिम ज्वाइन करता है और बहुत लोग इस दवाओं का भी सहारा लेते हैं, लेकिन उसके साइड इफेक्ट होने की वजह से और बुरा हो जाता है। वैसे दोस्तों, इसका जो मुख्य कारण है चर्बी जमने का, वो हमारे खान पीन और दिनचर्या की वजह से ही होता है। दोस्तों, इसकी, इसका इलाज भी हमारी दिनचर्या में ही छुपा है। तो आइए देखते हैं आप अपने खान पीन में क्या परिवर्तन लाकर और किन चीज़ों को छोड़कर अपने पेट के नीचे के हिस्से की चर्बी को हटा सकते हैं और कमर की चर्बी को हटा सकते हैं। दोस्तों, इसी के लिए आज हम लेकर आए हैं बहुत ही अच्छा नुस्खा। दोस्तों, इस उपाय में आपको एक आयुर्वेदिक घरेलू चाय तैयार करनी है और उसे अपने दैनिक जीवन में जोड़ना है। दोस्तों, इस चाय को तैयार करने के लिए आप सबसे पहले दो कप पानी लें और उसको एक भगोने में डालकर हल्का गर्म करें। उसके बाद आप इसमें थोड़ी सी अदरक मिलाएँ और इसको पानी को उतना उबालें कि पानी आधा रह जाए। दो कप आपने पानी लिया था, जब एक कप पानी रह जाए तो आप उसको उतार लें और थोड़ा ठंडा कर लें, पीने लायक गुनगुना रहने दें। उसमें फिर एक चम्मच आप शहद मिलाएं और आधा चम्मच नींबू का रस मिलाएं। बस आपकी दवा तैयार है। आपको इस चाय का सेवन दिन में दो बार करना है। पहला तो आप इसे सुबह खाली पेट पिएं और दूसरा रात को सोने से डेढ़ घंटा पहले। ये चाय देखते ही देखते आपके शरीर की चर्बी को जड़ से हटा देगी और अब जब भी आपका चाय पीने का मन हो तब आप इसी चाय को पिएं, क्योंकि इस चाय में आयुर्वेद में आयुर्वेद की सबसे ज़्यादा अधिक इस्तेमाल होने वाली चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। सबसे कारगर औषधि का प्रयोग हो रहा है इसमें। इसलिए इस चाय की एक खास बात यह भी है कि सिर्फ मोटापा ही नहीं बल्कि आपके शरीर को अनेक रोगों से भी बचाती है, जिससे आपका शरीर पूर्ण रूप से हेल्दी रहता है। दोस्तों, ये चाय बहुत ही काम की है और बहुत ही इफेक्टिव है। इसका आप ज़रूर इस्तेमाल करें अपने शरीर का वजन कम करने के लिए, अपने पेट की और पेट के चारों तरफ, कमर के चारों तरफ जो चर्बी जमा हो गई है उसको हटाने के लिए। ये बहुत अच्छा नुस्खा है। आप इसको प्लीज़, आप इसको ज़रूर आप इस्तेमाल करके देखें और इससे ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी यह वीडियो और यदि आपको पसंद आई तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ और नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। Till then, bye bye and take care.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.